बच्चों नमस्कार, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Agro Tech Study में। और बच्चों मैं हूं अरविंद यादव। बच्चों मैं आपको एक चीज़ बताने आ रहा हूं कि MPPAT का जो पेपर हुआ था उसकी जो आंसर की है वो आ चुकी है। और आंसर की एक हमारे छात्र का रोल नंबर लेके हमने जो है ये आंसर की प्राप्त की है। और आप भी निकाल सकते हो अपने रोल नंबर और टीएसी नंबर दे रखा है उसके द्वारा आप अपनी आंसर की प्राप्त कर सकते हो, ठीक है ना। आप एमपीपीबी की प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड की साइट पर जाएं, वहाँ पर आप, आप आंसर की निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपके कौन सा क्वेश्चन सही है सब आपको दिखाई दे जाएगा, ठीक है ना। तो ये हम जो आंसर इसमें पूरा हम आपको सॉल्यूशन कराने वाले हैं MPPAT का जो पेपर हुआ था और क्या मेरिट रहेगी, अब बिल्कुल सही एक आइडिया लग जाएगा। वैसे यहाँ तक है जो मैंने बताया था वो है, लेकिन फिर भी हम थोड़ा सा और आइडिया लगा पाएंगे इस आंसर की से कि कट ऑफ कितना जाएगा। दूसरी बात ये है, बहुत सारे बच्चों का कहना था कि सर आपने जो पढ़ाया था, आपने मैराथन ली थी, उनमें से कोई प्रश्न नहीं फंसा है। तो हमें इसमें अभी कंफर्म हो जाएगा कितने प्रश्न आपके हमारे वीडियो से आए हैं, कितने नहीं आए हैं, उनका भी कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा, उनको जो गलतफहमी है वो भी शायद दूर हो जाए। और हम कितने क्वेश्चन बनते हैं इसको हम वीडियो को देखेगा, पूरा एक सॉल्यूशन आपका हो जाएगा। ये देखिए आपका ये पेपर है जो MPPAT का हुआ था। तो बच्चों ये शिफ्ट फर्स्ट का पेपर है। शिफ्ट फर्स्ट को जो 12 तारीख को पहली शिफ्ट थी उसमें पेपर हुआ था। उसमें देखिए आप लोग सबसे पहला जो पशुपालन से रिलेटेड प्रश्न है, कुकड़िया रोग। देखो एक इंग्लिश देख लीजिए, समझ में आ जाएगा आपको। कॉक्सीडियोसिस रोग कहते हैं। कॉक्सीडियोसिस जो रोग है आपका ये किसके द्वारा होता है? तो ये ऑप्शन में थे प्रोटोजोआ, वायरल, फंगल या जीवाणु। तो ये ऑप्शन इसका जो सही था वो था प्रोटोजोआ के द्वारा होता है। तो हमने पढ़ाया था ये प्रश्न, आपका कोई दिक्कत नहीं थी। पशुओं के रोगों में मैंने पढ़ाया था। ये मुर्गियों में होने वाला जो रोग है कॉक्सीडियोसिस, इसको खूनी पैचेस के नाम से जाना जाता है और ये प्रोटोजोआ के कारण होता है। सिंपल सी बात थी, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी। चलिए दूसरे वाले हम प्रश्न की बात कर लेते हैं बच्चों। दूसरा प्रश्न था आपका ये वाला, देखिए, this is not including in organic farming, मतलब यह जैविक खेती में शामिल नहीं है। बच्चों जैविक खेती में शामिल नहीं है क्या? जैव उर्वरक, रासायनिक उर्वरक, हरी खाद या कंपोस्ट खाद। सब लोग जानते हैं कि जब जैविक खेती करते हैं तो रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग नहीं कर सकते। वो सिंपल प्रश्न है, सब लोग इसको कॉमनली सही करके आए होंगे। चलिए इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट तीसरे प्रश्न के ऊपर। तीसरा जो प्रश्न है उसको हम लोग देख लेते हैं बच्चों। तीसरा जो प्रश्न है उसको देखिए आप अच्छी प्रकार से। Pasteurization of butter is usually done at how much temperature, यानी मक्खन का हम लोग मक्खन का पाश्चराइजेशन आमतौर पर कितने टेम्परेचर पर किया जाता है? बच्चों आप अच्छी प्रकार से देख सकते हो, मक्खन का जो है आपका पाश्चराइजेशन कितने तापमान पर किया जाता है, तो इसका जो सही था आंसर वो था बयासी से अट्ठासी डिग्री सेल्सियस पर। ये मक्खन का पाश्चराइजेशन, देखो दूध का पाश्चराइजेशन सबने पढ़ रखा है, यहाँ पे ये क्वेश्चन सबका गलत होने के चांस होते हैं। इस बच्चे ने तो गलत किया ही है, है ना, लेकिन ये इसका आंसर सही होगा क्योंकि मक्खन का पाश्चराइजेशन बोल रहे हैं ना कि दूध का पाश्चराइजेशन। तो यहाँ पे बच्चे बहुत बुरी तरीके से कंफ्यूज ज़रूर हुए होंगे, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट आपका प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने पौधों में आवश्यक खनिज पोषक तत्वों का सिद्धांत। बहुत सिंपल है, मैंने कई बार बताया है आपको कि जो खनिज पोषक तत्वों का आपका क्या था सिद्धांत था, वो किसने दिया था? आर्नोन एंड स्टाउट ने दिया था। किसने दिया था? एक साइंटिस्ट थे आर्नोन और स्टाउट। ये सॉइल साइंस से रिलेटेड आपका प्रश्न है, सॉइल साइंस में ये प्रश्न आपका अच्छी तरह पूछा जाता है। बाकी ये देखो लिविंग है, ये तो आपके केमिस्ट्री जो आपकी होती है और उसके फादर हैं, और इसके बाद अरस्तु जो है जीव विज्ञान के फादर हैं, कॉल लेने से इनको आपके वर्गीकरण के पता पता है, तो इनसे कोई था ही नहीं इनमें से, है ना। आर्नोन एंड स्टाउट सबको पता है कि सत्रह पोषक तत्व जो होते हैं पौधों के लिए आवश्यक होते हैं, तो उनका जो थ्योरी सिद्धांत दिया था वो आपके आर्नोन और स्टाउट ने दिया था। सिंपल सी बात है, ये मैंने आपको पढ़ाया है, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए था इन प्रश्नों में। तो इसके बाद है पीली क्रांति किससे संबंधित है, जो कह रहे थे उनको ये समझ लेना चाहिए। देखिए एक प्रश्न की बात की थी आपने, पीली क्रांति के संबंधित, देखो आ गया ना तेल उत्पादन संबंधित पीली क्रांति। बताइए पूरी क्रांतियां मैंने आपको पढ़ाई थी, कोई भी समस्या इनमें नहीं आनी चाहिए थी। चलिए बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है आपका पौधे मिट्टी से नाइट्रोजन अवशोषण किस रूप में करते हैं। आपको पता है क्योंकि जो पौधे होते हैं वो तीन दो रूप में आपका अवशोषण करते हैं। सिर्फ धान की फसल है जो अमोनिया के रूप में अवशोषण करती है, जबकि सिर्फ आपका जितने भी पौधे हैं वो सभी नाइट्रेट के रूप में अवशोषित करते हैं, और बाकी जितने भी पौधे हैं धान अकेला जो है अमोनिया के रूप में, कुछ आलू भी कर लेता है थोड़ा बहुत, है ना। बाकी ध्यान रखें आप लोग सभी पौधे नाइट्रेट के रूप में नाइट्रोजन का, ये तो ट्वेल्थ का प्रश्न है, बिल्कुल कोई दिक्कत ही नहीं होना चाहिए थे ऐसे प्रश्नों में बच्चों, ठीक है ना। इस बच्चे का सही है यहाँ पे। आगे बात करें हम लोग संगठित डेयरी सहकारिता और निजी दोनों वर्तमान में देश में कुल दूध उत्पादन कितना परसेंट रहा, समान रहा, ठीक है ना। तो यहाँ पर इस बात की बात कर सकते हैं हम लोग, ये करंट का क्वेश्चन तो 10 से 12 प्रतिशत हम लोग कह सकते हैं। संगठित डेयरी सहकारिता और निजी वर्तमान में देश में कुल दूध का उत्पादन आपका 10 से 12 प्रतिशत। तो जिस जिन्होंने ये पढ़ा होगा आपका करंट, उनको ये चीज़ अच्छी तरह मालूम होगी। आगे बात करें हम लोग निम्नलिखित में से कौन सहजीवी नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु। सब लोग जानते हैं कि राइजोबियम सहजीवी, सहजीवी का मतलब होता है साथ साथ जीवन यापन करने वाला। अब जो राइजोबियम रहता है आपको पता है कि दलहनी फसलों की जड़ों में रहता है, है ना। तो ये तो कोई दिक्कत ही नहीं थी कि राइजोबियम फसलों की जड़ों में जो पाया, पाया जाता है राइजोबियम कल्चर है वो सहजीवी है, क्योंकि एजोटोबैक्टर है, एजोला है, फर्न, ये आपका देखो धान में ये सहजीवी तो हो ही नहीं सकता, ये तो फर्न होता है। एजोटोबैक्टर है ये आपकी किसमें रहता है, ये भी आपका धान में रहता है, तो इनमें तो कोई दिक्कत थी नहीं, ये सहजीवी है क्योंकि ये असहजीवी है आपका एजोटोबैक्टर, ठीक है ना। और एल्गी शैवाल होता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं थी। देखो राइजोबियम बिल्कुल साफ साफ हमको दिखाई दे रहा है यहाँ पे। चलिए इसके बाद बात करें बछड़े का डिसबडिंग की उम्र क्या होना चाहिए। डिसबडिंग की उम्र की बात कर रहे हैं, आप लोग यहाँ पर देख लीजिए डिसबडिंग क्या होता है, इंग्लिश में अगर समझ में आता है। Disbudding should be done for calf at the age of, इनकी डिसबडिंग जो की जाती है, वैसे जो डिसबडिंग है कब की जाती है, तो जब बच्चा जो होता है वो आपका बछड़ा वो आपका 15 से 20 दिन का हो जाता है तब उनमें डिसबडिंग की जाती है। ये थोड़ा सा आप लोग ज़रूर याद रखेंगे, ठीक है ना। वैसे जो हम बात करें डीहॉर्निंग कहा जाता है, डीहॉर्निंग मतलब सींगों को हटाना कहते हैं, लेकिन यहाँ पे जो वर्ड दे रखा है डिसबडिंग, इसको आप लोग थोड़ा सा चेक कर लीजिएगा, है ना। इसके बाद बात करें पशु रोग जो मनुष्य को संचरित किया जाता है वह कौन सा है। पशु रोग देखिए पशुओं से फैलने वाला रोग है जो कि मनुष्य में भी फैल जाता है। अब इसको कह रहे हैं प्लीहा।
पीलिया का बुखार आपको पढ़ाया था मैंने। अब आप इंग्लिश में देखिए पीलिया को क्या नाम दे रहे हैं, पशु रोग जो मनुष्य को संचरित किया जाता है, देखिए मनुष्य में भी फैल जाता है। इंग्लिश में देख लीजिए, cattle disease that is the community man, कौन सा है? एंथ्रैक्स। देखो सिंपल सा था, एंथ्रैक्स द्वारा। अब हिंदी में उन्होंने समझा नहीं हुआ क्योंकि अन्य नाम जो है ना उसका पीलिया का बुखार था, बहुत सारे नाम है, जहरी बुखार था, आपका बहुत सारे नाम थे इसके। इंग्लिश में जिसने देख लिया होगा उसका काम हो गया होगा। इस बच्चे का यहाँ पे ये भी सही हुआ है। आगे बात करें डेयरी फार्म प्रबंधन में कौन सी प्रक्रिया महत्वपूर्ण है? भैंसों की संख्या, गायों की संख्या में वृद्धि, मवेशियों के आकार में वृद्धि या दूध पैदावार और गुणवत्ता में वृद्धि। बिल्कुल डेयरी फार्म का प्रबंधन का मैनेजमेंट जो है ना आपका इससे संबंधित है। दूध की पैदावार और गुणवत्ता में वृद्धि से लेना देना होता है, इनसे तो कोई ज़्यादा लेना देना है ही नहीं है, ठीक है ना। नाम डेयरी आ गया, दूध से संबंधित है, कोई दिक्कत वाली इसमें बात थी नहीं। देखिए फल आकृति विज्ञान पर बैंड एवं स्व असंगति प्रणाली कितने प्रकार की होती है? इन्होंने बताया फूल आकृति, देखो फल नहीं है फूल है, फूल आकृति विज्ञान पर बैंड स्व असंगत प्रणाली कितने प्रकार की होती है? तो ये छह प्रकार की होती है। अब जिनने इसको पढ़ा होगा वो इसको आंसर को सही करके आए होंगे। इसके बाद क्या मुर्गे में कितने गुणसूत्र होते हैं? देखिए मुर्गे में कितने गुणसूत्र जोड़े होते हैं, ये आपको यहाँ पर बड़ी अच्छी प्रकार समझना। जोड़े पूछे था, देखिए जोड़े पूछे थे, सिंगल है उनतालीस दे रखा है, वैसे कितने होते हैं? टू एन बराबर अठहत्तर होते हैं। ये सबको अच्छी प्रकार से पता होना चाहिए। तो यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है बच्चों के लिए, बच्चों ने तो अठहत्तर पढ़ के गए होंगे, आ गया उनतालीस, क्योंकि उसने क्या पूछा है, मुर्गे में कितने गुणसूत्र जोड़ा, एक जोड़े की बात कर ली उसने तो एक जोड़ा उनतालीस, अब टू एन बराबर कितना होता है, सेवेंटी एट होता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन बच्चों को हो सकता है, इसमें कोई दोहराए नहीं है, ठीक है। चलिए इसके बाद मुर्रा नस्ल की, देखो सीधे सीधे क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, थोड़ा तो घुमाया जाता है। देखिए मुर्रा नस्ल की सींग की विशेषता, अब ये भी नहीं कर पाए तो मर जाना चाहिए आपको, क्योंकि मैंने पूरी अच्छी प्रकार से ये चीज़ बताई थी आपको जब नस्लें पढ़ाई थी तब, कि इनका सपाट होता है, छोटा मजबूत घुमावदार रूप से अंदर की ओर होते हैं ये, क्योंकि इसके जो सींग होते हैं ना घुमावदार होते हैं, आपको पता होना चाहिए, जलेबी के जैसे होते हैं। तो ये तो सिंपल था प्रश्न, मैंने आपको मैराथन में ये चीज़ बताई थी अच्छी प्रकार से। एग्रीकल्चर शब्द किस भाषा का है बताइए, मैंने कितनी बार बताया एग्रीकल्चर शब्द आपका लैटिन भाषा का है, जिसके पीछे कल्चर लगा है वो लैटिन भाषा का, जिसके पीछे लॉजी एवं नोमी लगा है वो ग्रीक भाषा का होता है। सबको ये चीज़ अच्छी तरह मालूम है, ये भी मैं आपको पढ़ाया था, कोई दिक्कत ही नहीं है। केयरटेकर को कोलेस्ट्रम यानी गाय का पहला दूध सिर्फ पैदा हुए बछड़े को कितने दिनों तक खिलाना चाहिए, पिलाना चाहिए, कह सकते हैं खिलाना चाहिए, तो ध्यान रखें तीन दिन तक। ये बता रहे हैं कि कोलेस्ट्रम यानी गाय का पहला दूध सिर्फ पैदा हुए बछड़े को कितने दिन तक खिलाना चाहिए, तो ध्यान रखें इसका आंसर सही है तीन दिन तक। कितने दिन तक? तीन दिन तक आप सिर्फ पैदा हुए बछड़े को पिला सकते हो, ठीक है। इसके बाद क्या है, सर्वाधिक विटामिन सी, अरे बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैंने आपको मैराथन में भी ये बताया था कि सबसे ज्यादा विटामिन सी बारबेडोस चेरी में होती है, लेकिन अगर बारबेडोस चेरी ऑप्शन में नहीं है तो आंसर इसका सही होता है आंवला। बिल्कुल बहुत अच्छे। इसके बाद बात करते हैं हम लोग कदम का वृक्ष संबंधित है भगवान श्री कृष्ण, सबका सही होगा। कदम किससे संबंधित है? भगवान श्री कृष्ण से। ये ट्वेल्थ में आप लोग पढ़ के गई हो, कहीं भी कोई दिक्कत आपको इसमें नहीं हुई होगी।
कोचिया, देखिए ये आपका फूलों से संबंधित रखा है। कोचिया बहुत रूप से किस ऋतु में उगाते हैं? कोचिया एक फूल वाला पौधा है बच्चों, और इसको ज्यादातर आपका गर्मी ऋतु में उगाया जाता है। कब उगाया जाता है? गर्मी ऋतु में इसको उगाया जाता है। दूध देने वाली मशीनों और बाल्टी दैनिक सफाई की दिनचर्या में कितने चरण होते हैं? देखो तीन चरण होते हैं, ये थोड़ा सा आपको याद रखना था। ये थोड़ा सा कुछ क्वेश्चन ऐसे आ जाते हैं जो हमको, हमने पढ़े ही नहीं होते हैं कभी। मैंने पहले ही कहा था दस पंद्रह क्वेश्चन तो ऐसे आने जो अपने पढ़े ही नहीं होंगे। तो इसको थोड़ा सा जिन बच्चों ने अच्छी प्रकार से पढ़ा होगा उनका आंसर बिल्कुल सही होगा। बहुत सिंपल पेपर था, फिर भी बच्चे कह रहे हैं सौ जाएगी, कट ऑफ पचास जाएगी, कहूँगे एक सौ पाँच जाएगी, पता नहीं कौन ज्ञान दे रहा है भैया उनको, तो देख लें अपने हिसाब किताब। क्रीम को मक्खन में बदलने के लिए सबसे अच्छा तापमान क्या है? क्रीम को यदि हम मक्खन में बदलने के लिए सबसे यदि बेहतरीन जो टेम्परेचर है तो वो है आपका तेरह से पंद्रह डिग्री सेल्सियस। इस क्वेश्चन में बड़ा कंफ्यूजन था बच्चों के लिए। क्रीम को मक्खन में बदलने के लिए सबसे अच्छा जो तापमान होता है, वैसे क्रीम को यदि हम आ, मक्खन में बदलते हैं, क्योंकि उसको चर्नर द्वारा, बटर चर्नर जो होता है ना, उसके द्वारा उसको बनाया जाता है। इसके बाद उनसे क्या प्राप्त किया जाता है? मक्खन प्राप्त किया जाता है। इन्होंने जो टेम्परेचर देखा है वो तेरह से पंद्रह डिग्री सेल्सियस। इसमें थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, इसको थोड़ा सा हम लोग देख लेंगे, ठीक है ना। वैसे इसमें ज़्यादातर बच्चे जो लगा के होंगे अठारह से बीस लगा के आए होंगे, क्योंकि ज़्यादातर उन्होंने इतने ही दिमाग लगाया होगा, लेकिन उनने जो आंसर दिया तेरह से पंद्रह डिग्री सेल्सियस, इसको थोड़ा सा हम लोग चेक कर लेंगे, ठीक है ना। चलिए इसके बाद नीचे दिए गए लक्षणों से मवेशियों में रोग की पहचान। देखिए तो यह एक बुरा संक्रामक है मवेशियों में यौन संचारित रोग, जिससे आप टीका द्वारा बचाव कर सकते हैं। तो मवेशियों में रोग की पहचान कर सकते हैं हम लोग, वेब्रियोसिस करके इसका आंसर दे रखा है। वेब्रियोसिस, आ, इसका हमको समझना होगा इस क्वेश्चन को पहले तो। देखिए नीचे दिए गए लक्षणों से मवेशियों में रोग की पहचान करें। एक बुरा संक्रामक है। दूसरा जो लक्षण दे रखा है कि मवेशियों में यौन संचारित रोग जिससे आप टीकाकरण द्वारा बचाव कर सकते हैं। तो बेब्रियोसिस एक रोग होता है बच्चों, जो कि आपका यौन संचारित रोग है, यह ध्यान रखें, और बुरा संक्रामक है, ये खतरनाक संक्रामक रोग है, वो है बेब्रियोसिस। ये नया रोग है, इसको थोड़ा सा हमको याद रखना पड़ेगा। अब इसको हमने तो बहुत सारे बच्चों ने तो पढ़ा ही नहीं होगा, तो सोच रहे होंगे ये तो कहाँ से आ गया, तो ये तो क्वेश्चन गलत होने के ज़्यादातर चांस बने होंगे बच्चों को। चलो कोई बात नहीं है, यहाँ पर इस बच्चे का भी गलत है। बाड़ लगाने का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? देखो किसी भी जगह हम बाड़ लगाते हैं तो उद्देश्य कौन सा होता है? देखो बाड़ किस लिए लगता है? रक्षा के लिए, सजावट के लिए, सीमा निर्धारण के लिए। इसका जो आंसर है वो है ए बी सी तीनों चीज़ों के लिए, क्योंकि जो बाड़ लगाई जाती है बच्चों वो आपकी तीनों चीज़ों की रक्षा भी करते हैं चारों तरफ से। अच्छी होगी बाड़, जैसे अच्छे आजकल कटीले पौधों से ना बना करके उससे झाड़ियों से बनाई जाती है तो वो सजावट का भी काम करती है, और लगा दो तो एक सीमा निर्धारण भी हो जाती है, तो इसलिए भी आपकी बाड़ लगाई है। तो तीनों उद्देश्य आपके ये क्लियर है। इसके बाद है इनसे कौन सा जल मापन की इकाई है। देखिए इनमें से कौन सी मापन, जल मापन की इकाई है। बहुत सारे बच्चे इसको गलत करके आएंगे। पार्सल फिल्म, पार्सल फिल्म जो है ना आपके जल मापन की एक इकाई है, ठीक है ना। अब इसमें इन्होंने क्लियर नहीं किया यहाँ पर कि जो पार्सल फिल्म है वो तो ठीक है, मान ली हमने कि पार्सल फिल्म जल मापन की इकाई है, लेकिन उन्होंने यहाँ पे क्लियर करना चाहिए था कि क्यूमैक और क्यूसेक है, ये भरे हुए पानी को भी आपको मापन करते हैं, बहते हुए पानी को क्यूसेक द्वारा ज्ञात करते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने एक चीज़ क्लियर नहीं हुई, यहाँ पर थोड़ा सा बच्चा क्या हुआ होगा, कंफ्यूज थोड़ा सा जरूर हुआ होगा। देखो इस प्रकार से ये प्रश्न दिए जाते हैं कंफ्यूजन करने के लिए, बच्चे को याद सब रहता है लेकिन एग्जाम में जो है थोड़ा सा वहाँ पर वो भूल जाता है। देखिए बुखार, भूख न लगना, रुका हुआ रोमिनेशन प्रभावित, पैर में लंगड़ापन, सूजन अवस्था में गर्म और दर्दनाक होती है, जबकि ठंड और दर्द रहित एंटर लेटा हुआ सज्जा के बाद 12 से 48 घंटों के भीतर मृत्यु हो जाती है। ये सभी लक्षण किसके हैं? ब्लैक क्वार्टर, जो लंगड़ी रोग होता है। जी हाँ, ब्लैक लेग या ब्लैक क्वार्टर या लंगड़ी रोग इसको बोला जाता है। इस इसके लक्षण आपने ट्वेल्थ में ये पढ़ा है। देखो ट्वेल्थ की जो चीज़ है वो मैंने पढ़ाई, आपको कोई दिक्कत कहीं भी किसी भी पैटर्न आपको नहीं आएगी अगर आपने ट्वेल्थ अच्छी प्रकार से पढ़ रखा है तो। इलेवंथ और यदि पढ़ लिया है तो भैया कहीं भी कोई प्रॉब्लम आती नहीं है। देखिए क्लोज ब्रीडिंग और लाइन ब्रीडिंग में किस प्रकार के हैं दोनों आपकी, ये क्लोज ब्रीडिंग और लाइन ब्रीडिंग जो आपके होते हैं ना, ये आपकी इन ब्रीडिंग मानी इन ब्रीडिंग के अंतर्गत आते हैं। जो आपके पास पास के जो पशु होते हैं ना, उनमें जो क्रॉस कराया जाता है, संकरण कराया जाता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, क्लोज ब्रीडिंग या लाइन ब्रीडिंग, इन ब्रीडिंग के नाम से भी इसको जाना जाता है। निम्नलिखित में से कौन दूध देने वाली मशीनों की सफाई मूल्यांकन विधि नहीं है? देखो इसमें कंफ्यूजन हुआ बच्चों को, दृश्य निरीक्षण, हाथ से हुई सफाई, बायोलुमिनस विधि, स्वयं विधि, इस बच्चे का भी गलत है। देखो निम्नलिखित में से कौन दूध देने वाली मशीनों की सफाई मूल्यांकन विधि नहीं है? सिर्फ हाथ से, अब हाथ से सफाई करोगे क्या दूध वाले बर्तन साफ हो जाएंगे? नहीं होंगे, चिकनापन रहता है उनमें, तो इसको तो बिल्कुल आपको लगाना चाहिए था, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं, उसका तो कोई मूल्यांकन होता ही नहीं है, है ना। ये चीज़ थोड़ा सा आप लोग यहाँ पे देख सकते थे, ये क्वेश्चन आप यहाँ पे सही कर सकते हैं। थोड़ा सा आप दिमाग लगा करके अपना खुद का, किसी की पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ती कुछ क्वेश्चनों के लिए, हम अपने खुद दिमाग से, अपने विवेक से इन क्वेश्चनों को सही कर सकते थे। देखिए शोभाकारी चढ़ने वाले पौधे का उदाहरण एंटीगोनल लेप्टोपस, एंटीगोनल लेप्टोपस जो है आपका बॉटनिकल नेम दे रखा है, है ना, ये आपको याद होगा तो आप करके आए होंगे सही, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। एंटीगोनल लेप्टोपस शोभाकारी चढ़ने वाले पौधे का ये आपका ट्वेल्थ में दे रखा है। जो आपकी झाड़ियाँ वो होती हैं आपकी बेल टाइप में ऊपर चढ़ती हैं, शोभाकारी पौधा अच्छी प्रकार से लगती हैं, तो उनको हम लोग क्या कहते हैं, शोभाकारी चढ़ने वाले पौधे कहा जाता है। ये चैप्टर नंबर बारह में आपने देख रखा हो, पढ़ा होगा तो है। जल निकास का कारण इनमें से कौन सा सकारात्मक प्रभाव है? जल निकास का देखो कहां से दे दिया है, जल निकास के कारण इनमें से कौन सा सकारात्मक प्रभाव है, पॉजिटिव प्रभाव कौन सा है? लवणों को हटाना, पर्यावरणीय क्षति, पोषक तत्वों का निक्षालन, फसल को हानि। देखिए लवणों का क्या होता है, जल निकास में क्या है, जो लवण होते हैं मिट्टी में तो वो पानी में घुल जाते हैं, पानी खेत में भरा रहता है, वही जल निकास है। और पानी को अपन खेत से बाहर निकालेंगे तो वो लवण भी घुल करके उसमें पानी में से बाहर निकल जाएंगे, तो क्या होगा, जल निकास का ये आपका सकारात्मक प्रभाव हो गया, ठीक है ना। तो इस प्रकार से हमको इसको आंसर सही लगा दे, इसमें कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए थी। वैसे रक्तस्रावी सेप्टिसीमिया बैक्टीरिया के कारण होता है। देखो सेप्टिसीमिया, हीमोरेजिक सेप्टिसीमिया आपको पता होगा, एचएस जिसको बोलते हैं, ये पास्चुरेला मल्टीसिडा। देखो अब इसमें पास्चुरेला हिमोलिटिका क्लास्ट्रियम चौबियाई बहुत सारे आपको दे रखे थे, लेकिन पास्चुरेला मल्टीसिडा था। वैसे हमने गाय भैंस में पास्चुरेला बॉबी सेप्टिका बोवेली सेप्टिका पढ़ा है, एक्चुअल में मल्टीसिडा है, तो हम इसको थोड़ा सा याद रख सकते हैं, एचएस के नाम से इसको जानते हैं गलघोंटू रोग को, हीमोरेजिक सेप्टिसीमिया। तो यहाँ पे थोड़ा जिनको थोड़ा बहुत पता होगा, जिनको अन्य नाम हमने पढ़ाए थे, वहाँ पर यदि किसी ने पढ़ा होगा तो आप लोग उसका ये सही हो गया होगा। चलिए आगे बात करें हम लोग, निम्नलिखित में से कौन भारी कार्बनिक खाद नहीं है? तो भारी कार्बनिक खाद आपकी शहरी कंपोस्ट, कचरा, गोबर खाद, ये तो भारी है। सिर्फ आपकी जो हल्की खाद है वो है सरसों की खली, क्योंकि ये तो कम मात्रा में पोषक तत्व ज़्यादा रहते हैं, ये तो बहुत अधिक मात्रा में, ये भी बहुत अधिक मात्रा में। ये तो मैंने पढ़ाया है आपको, तीसरे चैप्टर में पढ़ाया था कि दो तरह की खादें होती हैं, एक होती है आपकी भारी कार्बनिक खाद, इसको हम लोग क्या कहते हैं हल्की कार्बनिक खाद, दूसरी होती है आपकी सांद्र, जिसको हल्की कहते हैं सांद्र कार्बनिक खाद होती है। तो इसमें कोई दिक्कत ही नहीं थी। तो आपकी सरसों की खली है सांद्र कार्बनिक खाद है। कैसी है? सांद्र कार्बनिक खाद है, कंसनट्रेट ऑर्गेनिक मैन्योर्स कह सकते हैं। बाद में किस फल का क्षेत्रफल सर्वाधिक है? आम का क्षेत्रफल ज़्यादा है, केला का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं थी, आम मिल्क का आंसर सही था, ये तो बताने की जरूरत नहीं थी, आपको पता है पहले से। करेंसी से क्रॉस ब्रीड मवेशी मैंने कई बार बताया है आपको, और आपको ये मैराथन में भी ये चीज़ को बात की थी मैंने, अच्छी प्रकार से बताया था। करेंसी से क्रॉस ब्रीड है मवेशी, जिसे साहिवाल, लाल सिंधी और ब्राउन से संभोग करा के विकसित किया गया है, कोई दिक्कत नहीं थी इसमें। तो पहाड़ी क्षेत्रों में फल रोपण की कौन सी पद्धति? कंटूर पद्धति सब लोग जानते हैं कि जैसे पहाड़ी क्षेत्र तो वहाँ पर कंटूर पद्धति अपनानी अपनानी है। इतने सिंपल आपके प्रश्न आते, फिर भी आप जो है नहीं कर पाए। बहुत सारे देखिए इस बच्चे के बहुत सारे सही भी हैं। इंदिरा गांधी नहर योजना परियोजना किस राज्य से लाभ हुआ? इसको राजस्थान से हुआ है। ये बहुत बड़ी आपकी नहर है और इसको एक मतलब मरुगंगा भी बोला जाता है राजस्थान में। काफ़ी बड़ी, लगभग छः सौ लगभग साढ़े छः सौ किलोमीटर की है। और इंदिरा गांधी नहर परियोजना, अब थोड़ा सा इधर उधर का ज्ञान होगा तो इसको सही कर आए होंगे बच्चे, कोई दिक्कत नहीं आई होगी इस पर, है ना। भारत में हरित क्रांति के जनक सब जानते हैं, भारत में हरित क्रांति के जो जनक है डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन है। कौन है? और बाकी अगर और पूछा जाता है विश्व का तो नॉर्मन बोरलॉग है, और दूध का पूछा जाता है डॉक्टर वर्गीज कुरियन है। तो इसमें कोई दिक्कत थी नहीं, ये भी आपका सही हो गया। भारत में हरित क्रांति के पिता कौन है? Doctor M S Swaminathan. जानवरों की विभिन्न प्रजातियों में विधि निम्नलिखित जैसे कि स्पेकुलम विधि, वेजाइनल विधि, रेक्टोवेजाइनल विधि, ये आपकी किसकी विधि है? सब लोग जानते हैं। अगर इलेवंथ आपने पढ़ा होगा तो यहाँ पे इसको सही कर पाए होंगे आप लोग। ये सभी आपकी गर्भाधान की विधि है। किसकी है? प्रेग्नेंट कराया जाता है ना, ये सभी के स्पेकुलम, ये सब यंत्र होते हैं, इन मेथड से आपका यूज किया जाता है, ठीक है। स्पेकुलम विधि है, वेजाइनल, रेक्टोवेजाइनल, ये इलेवंथ का आपका क्वेश्चन था, आपने इलेवन ढंग से पढ़ रखा है तो यहाँ पे सही किया होगा आपने। सोयाबीन फसल मुख्य रूप से किस राज्य में बताइए? सब जानते थे, ये बताने की जरूरत नहीं थी। मध्य प्रदेश की आपकी फसल है। सोयाबीन फसल मुख्य रूप से किस राज्य में उगाई जाती है? सोयाबीन की फसल मध्य प्रदेश में उगाई जाती है। इसके बाद ब्लैक क्वार्टर किसके कारण होता है? सब जानते हैं ब्लैक क्वार्टर जीवाणु के द्वारा होता है, मतलब लंगड़ी रोग सब लोग जानते हैं किसके द्वारा होता है, जीवाणु के द्वारा होता है। सब लोगों को अच्छी प्रकार से मैंने ट्वेल्थ में पढ़ाया है, सभी रोगों के मैंने आपके कारक बताए थे। तो आपका क्लास्ट्रीडियम सोवियाई नामक जो जीवाणु होता है, बैक्टीरिया होता है, उसके कारण ये आपका ब्लैक क्वार्टर रोग होता है। कौन सा? क्लास्ट्रीडियम सोवियाई नामक जीवाणु के द्वारा ये रोग होता है। तो इसमें तो कोई दिक्कत थी नहीं बच्चों, बहुत सिंपल पेपर आया, बहुत सिंपल पेपर है, समझ लो। इसमें से आप जितने हम प्रश्न कर सके हैं ना, लगभग पाँच सात अभी क्वेश्चन ऐसे मिले हैं जो हमने पढ़े नहीं, बाकी ऐसे प्रश्न मिले हैं ट्वेल्थ से रिलेटेड है या मैराथन में पढ़ लिए हमने, या कहीं ना कहीं हमने पुरानी वीडियो से पढ़ लिया, तो वहाँ से संपर्क क्लियर हो ही गया है, है ना। फिर भी अगर नहीं कर पाए तो आपकी प्रॉब्लम है। वायु रोधक पौधे बगीचे के किस दिशा में लगाए जाते हैं? तो ये उत्तर पश्चिम दिशा में लगाए जाते हैं। ध्यान रखना वायु रोधक, क्योंकि ये वायु रोधक पौधे होते हैं ना, ये हमारे जो मृदा अपरदन है उसको रोकते हैं, मिट्टी को बहने से रोकते हैं, मिट्टी को उड़ने से रोकते हैं। तो वहाँ पर बड़े बड़े पौधे लगाए जाते हैं, उन्हें वायुरोधक पौधे कहा जाता है, ठीक है ना। कहाँ पर लगाए जाते हैं? उत्तर पश्चिम दिशा में इनको लगाया जाता है। ये मैंने आपकी पुरानी जो वीडियो है उनमें आपको बताया था, जो छोटे छोटे आपकी बीस बीस पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन की वीडियो बनाए थे वहाँ पर। किस राज्य में नहर सिंचाई की सबसे तहत अधिक क्षेत्र आता है? तो उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा सिंचाई नहरों के द्वारा होती है, थोड़ा याद रखना होगा, क्योंकि जो गंगा और यमुना नदी है, गंगा यमुना आपको पता है उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा बहती हैं, तो इनसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा नहरें निकलती हैं और नहरों से सबसे ज़्यादा सिंचाई आपकी कहाँ पर की जाती है, ये थोड़ा सा आपको याद रखना होगा, उत्तर प्रदेश राज्य में। दूध किस तापमान पर खराब होने लगता है? दूध किस तापमान खराब होने साठ डिग्री सेल्सियस से ही शुरू हो जाता है। जी हाँ, साठ डिग्री, क्योंकि दूध हमारे यहाँ टेम्परेचर लगभग, देखो खराब होने की यदि बात करें हम लोग तो खराब तो आपको पच्चीस डिग्री सेल्सियस पर तीन दिन तक रख दो तो खराब हो जाएगा, पर तीन दिन नहीं दो दिन तक रख दो तो खराब हो जाएगा दूध, तो सिंपल सी बात ही। लेकिन इनमें थोड़ा सा कन्फ्यूजन बच्चों को बहुत ज़्यादा होता है कि दूध किस तापमान पर खराब होने लगता है। अब इस बच्चे ने अस्सी डिग्री सेल्सियस लगा दिया, कोई तीस लगा देता, कोई पचास लगाया, किसी ने साठ लगाया, तो सही इसका आंसर उन्होंने साठ माना। अब उसने किस आइडिया से माना ये अब यहाँ पर नहीं कह पा रहे हो कि उन्होंने जो आंसर माना साठ, किस हिसाब से मान रहे हो आपके साठ पे हाल रखा कि एक मिनट में दूध खराब हो जाएगा। यदि हमने दूध को मान के चलिए साठ डिग्री सेल्सियस पर रख दिया कि दूध खराब हो जाएगा। ये यहाँ पे जो है ना क्वेश्चन जो होते हैं ना, ये हमको पूरी तरीके से कन्फ्यूजन करते हैं, बुरी तरीके से कन्फ्यूजन करते हैं कि इनका एक्चुअल आंसर क्या हो। अब ये कह रहे हैं डायरेक्टली कह रहे हैं किस तापमान पर खराब होने लगता है। भैया होने तो पचास डिग्री पे आप रख दो तो यहाँ पर भी खराब तो होने लगेगा, क्या प्रॉब्लम आएगी यहाँ पर थोड़ा सा। तो ये ऐसा नहीं है कि खराब नहीं होगा दूध, दूध खराब होगा, समय लगेगा। इन्होंने समय का तो पूछा ही नहीं है कि कितनी देर में खराब होगा, कब होने लग जाएगा, तो उन्होंने कहा साठ डिग्री पर होने लग जाएगा। चलो भैया मान लेते हैं आपकी बात, आप जो कहो वही सही। एग्रोनॉमी किस भाषा का शब्द बताओ, ये बात है कोई एग्रोनॉमी सब लोग जानते हैं, मैंने बताया आपको फॉर्मूला है नोमिलॉजी का और एक कल्चर का। कल्चर बोले तो लैटिन, नोमिलॉजी बोले तो आपका ग्रीक, कोई दिक्कत ही नहीं थी, तो मैंने पढ़ाया ही है पूरा। इसके बाद जिन फसलों को बहुत अधिक पानी की आवश्यकता होती है, अब बहुत अधिक पानी किस किस को चाहिए सब जानते हैं कि सबसे ज़्यादा चावल में पानी भर रहता है, दूसरे नंबर आपके गेहूं का आता है। इस बच्चे ने गलत कैसे कर दिया, चना तो होना ही नहीं था बिल्कुल ऑप्शन में, चना का तो कोई मतलब नहीं, चना के लिए तो एक पानी चाहिए, गेहूं के लिए छः छः पानी चाहिए, धान में तो पानी भरा रहना चाहिए। इसका आंसर तो कोई सिंपल था, आप लोग अच्छी प्रकार से इसको करके आए होंगे। शरदकालीन प्रमुख शोभाकार एक वर्षीय पौधा, देखो शरदकालीन यानी आपकी जो सर्दियों में होता है कौन सा है, दोनों कैंडुला तथा फ्लॉक्स, ये थोड़ा सा देखना पड़ेगा आपको, कैंडुला और फ्लॉक्स जो है ना, अब ये देखो फूलों से संबंधित है, अगर फ्लोरिकल्चर आपने थोड़ा सा पढ़ लिया है तो आप लोगों का यहाँ पर जो क्वेश्चन सही हो गया होगा, अन्यथा नहीं हुआ होगा। उत्तरी भारत में अंगूर काट छाट, बच्चों छप्पन बार बताया था अंगूर की काट छाट, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया था, अंगूर की काट छाट मैंने जनवरी महीने में की जाती है, जनवरी महीने में मैंने आपको अच्छी प्रकार से मैराथन में ये चीज़ क्लियर कर दी थी, आपको पता होगा तो आप देख लीजिएगा, नहीं तो। चलिए इसके बाद आता है मलाई रहे दूध से निकाले जाने वाला मुख्य तत्व। सब जानते हैं कि मलाई में क्या निकलता है, बसा निकले आता है। मलाई में क्या निकल आता है, बसा निकलता है, बसा ही मेन होता है। मलाई क्या है, मलाई एक तरह की बसा ही तो है, उससे घी बनाया जाता है। सिंपल सी बात है, क्रीम कह सकते हैं मलाई को, सिंपल सी बात क्या है। चलो मलाई को हम लोग क्रीम भी कह सकते हैं, सिंपल सी बात थी।
चलिए, यंग स्टॉक के लिए सेट के ढके हुए स्थान से संबंधित निम्न में से कौन सा तत्व सत्य नहीं है? तो सात से नौ महीने की उम्र के लिए तीस चालीस बार फुट ये प्रति बछड़ा। ये थोड़ा सा कंफ्यूजन कर सकता है, बच्चों ने अच्छे अच्छे से यदि पढ़ा होगा तो इस प्रश्न का भी आंसर अच्छे प्रकार से दे पाए होंगे। बेहतर राइजोबियल नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए आवश्यक पोषक तत्व कौन सा है? तो फास्फोरस। देखिए बच्चों क्या होता है, फास्फोरस जो होता है ना, आपको पता है पौधों की जड़ों की वृद्धि और पौधों की जड़ों में ग्रंथियों का निर्माण में सहायता करता है। आपने अगर चैप्टर नंबर थ्री पढ़ा हो, जिसमें मैंने आपको पढ़ाया था पोषक तत्व, चैप्टर नंबर दूसरा ही आई थिंक, दूसरा ही चैप्टर ट्वेल्थ में पढ़ाया था, जिसमें मैंने था फास्फोरस क्या करता है, जड़ों में ग्रंथियों निर्माण में सहायता करता है। जब ग्रंथियों निर्माण में सहायता करता है तो ग्रंथि जितनी अधिक होंगी तो उसमें बैक्टीरिया भी उतने अधिक होंगे, तो वायुमंडल में नाइट्रोजन भी उतना ही अधिक स्थिरीकरण होगा। सिंपल सा प्रश्न था, ये भी आपका सही होगा, जरूर सही होगा। डेयरी गाय को धोते समय किस प्रकार के साबुन का उपयोग नहीं करना चाहिए? एक है डिटर्जेंट जो साथ साबुन होता है ना, डिटर्जेंट के साथ साबुन का उपयोग नहीं करना चाहिए, इससे थनों को भी नुकसान होता है, इसलिए ये डिटर्जेंट साबुन का उपयोग करना चाहिए, साबुन का उपयोग नहीं करना चाहिए, सॉरी नहीं करना चाहिए, मतलब डिटर्जेंट के साथ साबुन का प्रयोग नहीं करना चाहिए। बाकी ये सब जो चीज़ें देखी इनका उपयोग हम लोग कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके बाद पौधों की वृद्धि के लिए कितने पोषक तत्व, सत्रह, देखो आ गए ये वाला, कहाँ क्या नहीं बताया मैंने, मुझे समझ में नहीं आता। बच्चे कहते हैं कि आपसे आपने जो पढ़ाया उससे कम आया। बच्चों यही प्रश्न आया जो मैंने पढ़ा है, ट्वेल्थ आपने मेरे से पढ़ा है, बाकी पीईटी के जितने भी मैंने क्वेश्चन डाले हैं वो भी आपने मेरे से पढ़े बहुत सारी चीज़ों ने, तो आपका पूरा ही तो फंसा है। कहाँ कुछ दस पाँच क्वेश्चन तो ऐसे होते हैं जो नहीं फंसते, फिर भी आप लोग कहते हो कि यहाँ से कुछ नहीं आया, एक क्वेश्चन नहीं आया। कुछ नेगेटिव जो लोग होते हैं, नेगेटिव लोगों का कुछ नहीं हो सकता है, वो हमेशा यही सोचते हैं, दूसरे के बारे में यही सोचते हैं कि इस सर ने कुछ नहीं पढ़ाया, यूट्यूब पर यूँ ही चलता रहता है। भैया इससे बाहर नहीं जाता है। अब की बार और देख सकते हैं आप लोग, बहुत अच्छा स्कोर किया है बच्चों ने, और अच्छी मेरिट जाएगी, काफ़ी बच्चों को सिलेक्शन होगा, बड़ी खुशी की बात होगी। देखिए भदावरी, देसण, गुजराती, कठियावाड़ी, सूरती के नाम से किस नस्ल मवेशियों को जाना जाता है? तो भदावरी, देसण, गुजराती, कठियावाड़ी, कठियावाड़ी और गुजराती जो है ना, ये तो सब लोग समझ जाएंगे, ये गिर नस्ल को बोला जाता है। साहिवाल तो कोई मतलब ही नहीं था। देखो गिर नस्ल गुजरात की नस्ल है तो इसलिए गुजराती किसको उत्पत्ति स्थान गुजरात है, उसको भदावरी भी कहते हैं। देसण, सूरती, सूरती, अब यहाँ पर सूरत भी ये गुजरात की नस्ल है, सूरती, ये भैंस की भी नस्ल है और बकरी की भी नस्ल है आपकी सूरती, ठीक है ना। ये थोड़ा सा आप लोग यहाँ पे ध्यान रखना, ये गिर आपका इसका आंसर दे रखा है। तो इसको क्वेश्चन को बड़ा घुमाया था उन्होंने, बड़ा मवेशियों को जाना जाता है गिर, अब गिर तो गाय की नस्ल है, है ना। यहाँ पे उनका क्या दे दिया, उत्पत्ति स्थान दे दिया, गुजराती कठियावाड़ी। अब बच्चा यहाँ पे कंफ्यूज हो गया, और भदावरी ये तो भैंस दे दिया, ये क्या कंफ्यूजन हो गया, सूरती अरे ये क्या दे दिया, तो यहाँ पे उसको प्रॉब्लम हो गया बच्चे को, है ना, इसलिए वो गलत कराया। अब यहाँ पे सूरत क्यों दे रखा है, सूरती, अब सूरती वो सोच रहा होगा वो तो भैंस की नस्ल है, ये गिर की कैसे हो गई भैया, ये क्या दे रखा है, उसे वो कंफ्यूजन हो गया। जबकि सूरती जो नस्ल है आपकी, चाहे भैंस की बकरी, वो गुजरात की है, इसलिए इसको भी हम गुजराती कह सकते हैं। जब गुजरात की है तो उसको आपको गिर नस्ल है, कोई दिक्कत ही नहीं थी, ऑप्शन आपको देख लेते अच्छी प्रकार से, कोई दिक्कत ही नहीं होती इसको। अब बाकी साहिवाल तो आपके पास है नहीं है, गुजरात की लाल सिंधी है नहीं, अमृत महल है नहीं, तो क्या आंसर बचा, गिर, गिर इसका आंसर हो जाता, कोई दिक्कत ही नहीं थी। थोड़ा सा दिमाग इसमें लगानी जो थी, घुमाया तो जाएगा आपको, सीधे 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 प्रश्न नहीं मिलते पीएटी में बच्चों। देखिए इनमें से कौन से कारक फसल की जल मांग को प्रभावित करते हैं, देख लीजिए आप लोग।
तो कौन कौन से करते हैं आपके सौर विकिरण, वायु की गति, वायुमंडल आर्द्रता? तो आंसर बिल्कुल सही है ए बी सी तीनों तीनों चीज़। सौर विकिरण भी करता है फसल मांग को, वायु की गति भी और वायुमंडल की आर्द्रता भी। तो तीनों चीज़ें आपकी क्या करती हैं, जल मांग पौधों की जो होती है ना उसको क्या करती हैं, आपकी प्रभावित करती हैं। इसके बाद बात करें कौन सी झाड़ी में खुशबू वाले फूल खिलने लगते हैं, तो देखिए इसका आंसर है ए और बी। इसका आंसर मतलब कामनी भी और टिकोमा। टिकोमा और कामनी, कामनी तो आपका आंसर इसमें सही था ही। अब टिकोमा पता होगा, बहुत सारे बच्चे सोच रहे होंगे रात रानी सही करके आए होंगे। अब उनको ये सोचना चाहिए था कि देखिए आंसर दे रखा है ए और बी, आपका ऑप्शन दे रखा है, तो रात रानी और कामनी ए और डी होता तो भी चलो मान लेते, लेकिन टिकोमा उनको याद नहीं होगा तो यहाँ पे उनको कंफ्यूजन हुआ हुआ, इसलिए वो करके या तो कामनी करके आए होंगे या रातनी, रात रानी, तो दोनों उनका गलत हो गया हुआ, कामनी और टिकोमा थे, तो यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन बच्चों को जरूर हुआ होगा। चावल, गेहूँ, जौ, जई, काबुली चना, मटर, लोबिया, मसूर, हरे चने, निम्नलिखित किस प्रकार की फसल, सब जानते हैं। गेहूँ से पता कर लेते हैं, गेहूँ और चावल दोनों आपकी क्या है, स्वयं परागित है, बस दो मिल जाए, बाकी तो कुछ भी हो, बस आप लगा देते कैसी सेल्फ पोलिनेटेड फसल है, कैसी है सेल्फ पोलिनेटेड। ये तो आपको गलत होना ही नहीं चाहिए था, कोई दिक्कत नहीं थी। ये तो थोड़ा सा आपको पता होना कि सबने पढ़ रखा है, स्वयं परागित तो परपरागित फसलें होती दो हज़ार इक्कीस में मैंने आपको पढ़ाया, ये कोई दिक्कत नहीं। और इनके बारे में मैराथन में मैंने सौ बार बताया था, स्वयं परागित परपरागित सभी फसलों में मैंने आपको क्लियर कराया था कि स्वयं परागित परपरागित कौन सी आपकी फसलें होती हैं, कोई दिक्कत थी नहीं। इससे पहले भी मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। ये आपका हॉर्टिकल्चर का आपका भारत का राष्ट्रीय फल आम है, बताओ इसमें कोई दिक्कत नहीं आया क्या? भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है आपका? आम है, ठीक है। बछड़ों के उनके जन्म के कितने दिन बाद बछड़े के बाड़े में रखा जाता है? तो पाँच दिन बाद उसको रखना चाहिए, ऐसा नहीं हाल के साल नहीं रख सकते, बहुत सारा दस दिन पंद्रह दिन लगाया होगा अपने अपने हिसाब से, लेकिन बछड़ों को उनके जन्म के कितने दिन बाद बछड़े के बाड़े में रखा जा सकता है? पाँच दिन में रखा जाता है। भारत की प्रमुख खाद्यान्न फसल देखो चावल थी, कोई दिक्कत नहीं है। ये कितना गंदा बच्चा है ये, तो सोयाबीन लगा के गया, सोयाबीन खाद्यान्न थोड़ी है गधे, सोयाबीन थोड़ी ना खाद्यान्न, ये तेल वाली फसल है भैया, खाद्यान्न मतलब खाने वाली। चावल और बाजरा दो ही थी, तो चावल आपका बिल्कुल सही था, चावल सबसे ज़्यादा उत्पादन था, ये तो आंसर आपका गलत कैसे भी नहीं होना चाहिए था। भारतीय उद्यान के अनुसंधान, अरे बेंगलोर में कितनी बार बताऊं अनुसंधानों को, कितनी बार पढ़ाया था मैंने, भारतीय सभी उद्यान पूरे पढ़ा, पूरे जो आपके अनुसंधान संस्थान है मेरी वीडियो में पूरे पढ़े हुए हैं, मैंने आपको पूरे पढ़ाए थे, यहाँ तो कोई दिक्कत आनी चाहिए, चाहिए थी। कितना सिंपल पेपर आया, वो बच्चे कह रहे हैं ये होगा वो होगा, एक सौ पाँच जाएगी मेरिट, सौ जाएगी मेरिट, देख लूँगा मैं आपकी कट ऑफ कितनी जाएगी। मैंने जो मेरिट कट ऑफ बनाई है ना वो लगभग मेरे हिसाब से सही बनी है। देखो गर्भावस्था में कितने दिनों बाद दूध पशुओं के शुष्क काल का प्रबंधन के लिए चुना जाता है? तीन सौ दिन के बाद। भैया मैंने आपको एक बात बताई है कि गर्भावस्था के बाद दो महीने पहले क्या कर देना चाहिए, क्या कर देना चाहिए, गाय को धोना बंद कर देना चाहिए, है ना। मतलब दूध निकालना दो महीने पहले, मतलब साठ दिन पहले उसको दूध निकालना बंद कर देना चाहिए। उसको शुष्क काल बोला जाता है, ड्राई पीरियड बोला जाता है। तो ड्राई पीरियड दो महीने का होता है, यानी साठ दिन का होता है कोई भी गाय या भैंस में। तो इतना तीन सौ दिन दे रखा है कि कितने दिनों बाद पूछा है, तो तीन सौ दिन का पूछा, तीन सौ आप दूध निकाल लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसका, ठीक है।
उद्यान विज्ञान शब्द किस भाषा से लिए गए? सब लोग जानते हैं कि जो हॉर्टिकल्चर शब्द है, कल्चर पीछे लगा है, लैटिन भाषा से कोई दिक्कत नहीं थी। ये बच्ची गलत करके आया, जो भी बच्चा था बच्ची ये गलत करके आया, ग्रीक लगाया है, बताओ क्या बुद्धि थी। कितना सिंपल पेपर आया, बहुत सिंपल पेपर आया, बहुत सारे प्रश्न हमारे फंसे, हमने जो पढ़ाया उसमें से बहुत सारे प्रश्न फंसे हैं बच्चों। ये नहीं कह सकते कि प्रश्न नहीं आए हैं, अगर ऐसा आप कहते हो तो आपने वीडियो देखा ही नहीं है, हमारे जितने वीडियो पढ़े थे उनको आपने देखा ही नहीं कि क्या है क्या नहीं है उनको, ठीक है ना। देखिए भारत में डेयरी उत्पादों के आयात और निर्यात के लिए नियामक रेगुलेटर कौन है? तो कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद विकास प्राधिकरण है। ये हमारा क्या है, डेयरी उत्पादों के आयात और निर्यात के लिए नियामक रेगुलेटर का काम करता है। इसको थोड़ा सा अटपटा क्वेश्चन था, इनको थोड़ा सा देखना चाहिए था अपन को। बछड़े के जन्म के तुरंत बाद देखभाल करने वाले को निम्न में से किस स्लैश में या कप को हटा देना चाहिए? तो ध्यान रखना नाक से, क्योंकि नाक से उनको श्वास लेने में दिक्कत नहीं आए, इसलिए ऊपर एक झिल्ली रहती है। अपने कोई भी गाय या भैंस ब्याती है ना, तो बछड़े के हम नाक पर क्या रहती है, मुंह पर एक झिल्ली रहती है, तो उसको उसको क्या कर देना चाहिए, स्लैश में कप को हटा देना चाहिए। थोड़ा सा अपन को याद रखना है। सब जानते हैं, सिंपल है, गाँव के बच्चे थे, जो बच्चे गाँव से उनको अच्छी प्रकार से ये चीज़ पता थी इसमें, तो ये क्वेश्चन सही हुआ वो उनका। मथने की प्रक्रिया में मलाई को कितने मिनट के लिए तेजी से उत्तेजित किया जाता है ताकि वसा की गोली को तोड़ा जा सके, जिससे वसा मक्खन के दानों में जमा हो जाती है, जबकि शेष तल छाछ में वसा की मात्रा कम हो जाती है। पाँच से दस मिनट। मथने की प्रक्रिया में मलाई को कितने मिनट के लिए तेजी से उत्तेजित किया जाता था? तो पाँच से दस मिनट के लिए। कितने मिनट के लिए? पाँच से दस मिनट के लिए। ये थोड़ा सा और मतलब क्वेश्चन अंदर से दे देते हैं, वो थोड़ा सा घुमा के दे देते हैं, बच्चा घूम जाता है, यहीं पर आपका गलत कर आता है। इसके बाद है नेक्स्ट आपका भय तकनीक। ऐसी कौन सी तकनीक है जिसमें जीवित शुक्राणुओं वाले वीर्य को नर से एकत्रित किया जाता है और उपकरणों की मदद से उचित तापमान मादा और प्रजनन में पेश किया जाता है? सिंपल बात है, कृत्रिम गर्भाधान आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन में ये काम तो किया जाता है। तो वीर्य को एकत्रित कर लेते हैं, फिर उपकरण द्वारा उसको उसके आपके गर्भाशय में पहुंचा दिया जाता है। यही तो था, बहुत सिंपल था ये तो। इसके बाद क्रीम पृथक्करण, मतलब क्रीम पृथक्करण ऐसी घटना है जिसके द्वारा दूध को क्रीम और मलाई रहित दूध किस बल द्वारा किया जाता है? सब जानते हैं, अब केंद्रीय बल था इसमें, तो आंसर सही था बिल्कुल, क्योंकि आपको पता है जो आपका यंत्र होता है जिसे डेयरी क्रीम सेपरेटर बोलते हैं ना, तो क्रीम सेपरेटर मैंने ट्वेल्थ में पढ़ाया था ये चीज़ आपको कि क्रीम सेपरेटर जो यंत्र होता है ये अपकेंद्रीय बल पर काम करता है। कौन से बल पर काम करता है? अपकेंद्रीय। अपकेंद्रीय का मतलब होता है सेंट्रीफ्यूगल मेथड। सेंट्रीफ्यूगल मेथड में क्या होता है, बीच में क्रीम इकट्ठा हो जाती है, बीच में क्रीम क्या हो जाती है, इकट्ठा हो जाती है, उसको हम लोग अलग कर लेते हैं। सिंपल से था, इसमें तो कोई दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए थी। तो अपकेंद्रीय बल के द्वारा हम क्रीम को अलग करते हैं। कौन सा आवश्यक पोषक तत्व नहीं है? सब जानते हैं कि नाइट्रोजन है, कैल्शियम है, सल्फर, लेकिन सोडियम नहीं है। ये लाभदायक तो है लेकिन आवश्यक नहीं है। आवश्यक कौन से है? सत्रह पोषक तत्व है, ठीक है। लाभदायक कौन से है? सोडियम आ जाता है, वेनेडियम आ जाता है आपका, है ना। तो ये आपके क्या है, ये आपके लाभदायक थे, क्योंकि टोटल, क्योंकि लाभदायक प्लस एसेंशियल टोटल कितने हो जाते हैं, इक्कीस, बाकी ये चार आपके लाभदायक होते हैं, आपको पता होगा।
खेतों में पाइपलाइनों और नलकूपों के माध्यम से पानी की आपूर्ति किस रूप में जानी जाती है? सब जानते हैं खेतों में पाइपलाइन नलकूप इसलिए लगाते हैं सिंचाई के लिए। सिंचाई के लिए लगाते हैं, क्यों लगाते हैं सब लोग जानते हैं। आप तो किस रूप में जानते हैं? सिंचाई के रूप में, इरिगेशन करते हैं, तो इसलिए पाइपलाइन नलकूप ये ट्यूबवेल जो इसीलिए तो लगाए जाते हैं। सिंपल था। निदान के लिए किस रोग के ऊतकों द्वारा तरल पदार्थों की प्रत्यक्ष सूक्ष्म जांच की आवश्यकता होती है? बच्चों निदान के लिए किस रोग टिश्यूओं तरल पदार्थों की प्रत्यक्ष सूक्ष्म की जांच की आवश्यकता होती है? तो वो आपको पीलिया बुखार या एंथ्रेक्स रोग में इसकी जांच की जरूरत पड़ती है। अशोक वृक्ष का वनस्पति नाम बिल्कुल ट्वेल्थ में पढ़ा है, पोलथिया पोल पॉलीएल्थिया लॉन्गिफोलिया आपका ये नाम होता है अशोक के वृक्ष का। बॉटनिकल नेम दे रखा है, याद होगा वो उसने सही किया होगा। एक बछड़ा कोलेस्ट्रम कब प्राप्त करता है? एक बछड़ा कोलेस्ट्रम जन्म के 30 मिनट बाद, जन्म के आधा घंटे बाद। कोलेस्ट्रम का मतलब होता है खीस। सब लोग जानते हैं कोई भी गाय या भैंस ब्याती है, ब्याने के तुरंत बाद जो पदार्थ निकलता है उसके थनों से उसको कोलेस्ट्रम कहते हैं। और ब्याने के 30 मिनट बाद कोई कह ही नहीं सकता 12 घंटे, 2 दिन, 1 दिन, इतना समय थोड़ी ना लगता है। कोलेस्ट्रम तो हाल ही नहीं करने लगता है। बच्चे को हम लोग क्या होता है दूध पिलाते हैं, वही कोलेस्ट्रम खीस पिलाते हैं, सब लोग जानते थे इसको, तो कोई दिक्कत थी नहीं आपकी। जब दूध से सारा पानी निकाल दिया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? पाउडर दूध कहेंगे। उसे क्या बोलेंगे? पाउडर मिल्क। सब पूरा ही आपने पानी निकाल दिया तो पाउडर ही तो बचा ना, तो गाढ़ा कहेंगे ना फ्लेवर मिल्क ना मट्ठा, कहीं नहीं कह सकते, पाउडर ही तो कहेंगे। जब पूरा ही पानी निकाल दिया, जब वो कहेंगे पूरा पानी निकाल दिया तो क्या बोलेंगे उसको? पाउडर मिल्क बोलेंगे, है ना। आपने पढ़ा होगा, आपको पता है ट्वेल्थ में मैंने पढ़ा है सब चीज़ें। ट्वेल्थ की कितनी सारी चीज़ें मिलती हैं बताइए आप लोग एग्जाम में, और आप लोग जो है पढ़ते नहीं हो। एक केंद्र अपसारक दूध विभाजक मशीन में शंकुआकार डिस्क होती है जो मॉडल के आधार पर प्रति मिनट क्रांति की गति से एक कटोरे ड्रम में घूमती है। ये रखा है उन्होंने छः हज़ार से दस हज़ार, छः हज़ार से दस हज़ार प्रति मिनट, प्रति चक्कर प्रति मिनट, इतने चक्कर लगाती हैं प्रति मिनट के हिसाब से। ये थोड़ा सा अंदर से आ जाता तो बच्चे जो है इसको नहीं कर पाए होंगे, मैं मानता हूँ इस बच्चे का तो सही है, चलिए इसने तुक्का मारा होगा इसलिए सही होगा, बाकी इतना थोड़ा सा वैसे देख लेंगे तो उन बच्चों का सही भी बैठा होगा जिन्होंने पढ़ा होगा, कोई दिक्कत ही नहीं होगी उन बच्चों को। तो अलंकृत बागवानी का मुख्य उद्देश्य क्या है? मनोरंजन भी है, धार्मिक लाभ भी है, सजावट भी है, ये सब लोग जानते हैं कि आपका ये उपरोक्त सभी इसका आंसर। अलंकृत बागवानी का यही तो उद्देश्य है। अलंकृत बागवानी इलेवन चैप्टर जो मैंने है वो अच्छी प्रकार से पढ़ा है और सबको मालूम भी होगा। ट्वेल्थ ट्वेल्थ से रिलेटेड आपके पूरे प्रश्न यहाँ पर मिल रहे हैं आपको। इसके बाद यदि हम लोग बात करें, ये था पशु चिकित्सा औषधि भाई हिस्सा जो पर्यावरण की गुणवत्ता में संबंधित जानवर पर्याप्त अवस्था में रहते हैं, इस वातावरण को अनुकूल बनाए रखते हैं ताकि पशु स्वास्थ्य की रक्षा हो सके। इसका जो आंसर था वो थे पशु स्वच्छता। सिंपल सी बात थी, पशु स्वच्छता उसी सब पशु चिकित्सा, पशु चिकित्सा औषधि का भाई हिस्सा। चलिए बहुत बढ़िया। देखिए कितने सारे प्रश्न आपके निकल रहे हैं, काफ़ी सही प्रश्न बैठ रहा है। सेवेंटी सिक्सवा आपका जो प्रश्न है, छिहत्तरवा प्रश्न देख लीजिए।
इनमें से कौन सा समन्वित पोषक तत्व प्रबंधन का आपका अवयव नहीं है? रासायनिक उर्वरक, फसल अवशेष, शाकनाशी, जैव उर्वरक। इनमें से कौन समन्वित पोषक तत्व प्रबंधन का अवयव नहीं है? देखो पोषक तत्व प्रबंधन की बात कर रहे हैं तो भैया रासायनिक उर्वरक था, फसल अवशेष था, जैव उर्वरक, शाकनाशी था। इन तक ये केमिकल है और ये शाकनाशी है। बात किसी कर रहे हैं? पोषक तत्व प्रबंधन की बात कर रहे हैं, तो शाकनाशी तो इसमें आने नहीं चाहिए था, मतलब हर्बिसाइड का तो कोई मतलब यहाँ पे रोल था ही नहीं। चलिए, गहरे खुले कुएँ से पानी उठाने के लिए निम्नलिखित में से किस विधि का उपयोग किया जाता है? तो गहरे खुले हुए कुएँ पानी से निकालने के लिए, अब बताओ ये कंफ्यूजन हुए हुए बच्चों को बिंडलास, ये इलेवंथ का प्रश्न आता है। देखिए इलेवंथ एग्रीकल्चर आपने पढ़ रखा है ना, तो आपको यहाँ से ये सही हो जाता, कोई दिक्कत नहीं आती इसमें आपको। वैसे इसको हिंदी में जो है कुछ और बोला जाता है, इसको थोड़ा सा देखना पड़ेगा। भारत में अधिकांश सिंचाई परियोजना सिंचाई की किस श्रेणी में आती है? भारत में अधिकांश सिंचाई जो की जाती है ना, वो आपकी टैंक सिंचाई। अब ये थोड़ा सा बच्चों ये बड़ा कंफ्यूजन हो गया होगा बच्चों के यहाँ पे, इसलिए नहर सिंचाई करके आ गया ये बच्चा। भारत में अधिकांश सिंचाई परियोजनाएं सिंचाई की किस श्रेणी में आती हैं? तो टैंक सिंचाई में ये आती हैं। टैंक सिंचाई को आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि ये टैंक सिंचाई से क्या रिलेटेड है क्या नहीं है। ये परियोजना है, परियोजना है, परियोजना हम ट्वेल्थ इलेवंथ में कहाँ पढ़ते हैं, है ना, इलेवंथ में पढ़ते हैं वो भी थोड़ा सा। विक्रेता कुल उत्पादन का लगभग कितने परसेंट दूध संभाल सकते हैं? तो पैंसठ से सत्तर परसेंट, पैंसठ से सत्तर परसेंट विक्रेता कुल उत्पादन का लगभग दूध संभाल सकते हैं। बढ़ते हैं हम लोग आगे। सेप्टिसीमिया का, तो सेप्टिसीमिया वो ही आपका गलघोंटू बच्चों, हीमोरेजिक सेप्टिसीमिया उसका नाम था। एचएस का कारण क्या है? जीवाणु, जीवाणु सब जानते हैं, कितनी बार बता दिया। हेमोसेप्टिसीमिया आपका जीवाणु से होने वाला रोग है। जीवाणु को नाम भी बता देता हूँ, पास्चुरेला बॉबीसेप्टिका, पास्चुरेला बोबेलीसेप्टिका, और नहीं दोनों नहीं मिले तो पास्चुरेला मल्टोसिडा, कोई दिक्कत ही नहीं है आपको। हरित क्रांति मुख्य संबंधित सब जानते हैं, हरित क्रांति सबसे ज़्यादा संबंधित थी गेहूँ तथा चावल से थी। सबसे ज़्यादा जो उत्पादन मिला था गेहूँ और चावल से ही मिला था। सिंपल सा प्रश्न था। डबल रो सिस्टम में एक ही सेट में कितने जानवरों का, बिल्कुल इलेवंथ का प्रश्न है, पचास जानवरों को हम लोग लग सकते हैं। जिन्हें इलेवंथ मैंने पढ़ाया है वो इसका क्वेश्चन बिल्कुल आंसर सही करके आए होंगे वो बच्चे। मध्य प्रदेश के राजगढ़ जिले में, देखो राजगढ़ की खबर दे दी, मध्य प्रदेश के राजगढ़ जिले में जून दो हज़ार अठारह में प्रधानमंत्री द्वारा शुरू की गई सिंचाई परियोजना मोहनपुरा डैम। बच्चों ये मैंने देखा है, मैं यहाँ पे गया हूँ, बहुत गेट है यहाँ पर और बहुत बड़ा डैम है मोहनपुरा डैम जो है ना, यहाँ पर मोहनपुरा प्रमुख सिंचाई प्रधानमंत्री आए थे। यहाँ पर आपका जो हेलीपैड भी बना हुआ है, मुख्यमंत्री यहाँ उतरे थे राजगढ़ जिले में और वो गए थे आपके मोहनपुरा डैम, इन्होंने शुरुआत की थी इसकी। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था, जिन बच्चों ने देखा होगा उनको पता हो वो इसको सही करके आ गए होंगे। सन 2020 की राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था कृषि क्षेत्र का योगदान 19.9 प्रतिशत। जो करंट के क्वेश्चन है उनको किस प्रकार से किए होंगे वही जानते हैं, अगर ये पढ़ा होगा तो बिल्कुल सही करके आएंगे। कौन सी हरी खाद की फसल है, कितना सिंपल प्रश्न था, कौन सी हरी खाद की, बच्चा गलत करके आया, कपास लगाया गधे, बिल्कुल आपने बिल्कुल क्या सोच समझ के लगा दिया कपास। गन हरी खाद की फसल है ढेंचा, कितना सिंपल प्रश्न था, सब जानते हैं ढेंचा सनई ये आपकी हरी खाद की है। गन्ना कपास से क्या सूरजमुखी से इनसे बनाई जाती है क्या हरी खाद? कितना सिंपल क्वेश्चन था बच्चों।
निम्नलिखित में से एक विदेशी पशु की नस्ल है, सब जानते हैं, गिर गुजरात की है, लाल सिंधी सिंधी की है आपकी, थार पारकर आपकी यहीं की है, सभी यहीं की, तो सिर्फ जर्सी है जो कि इंग्लैंड की है, इसलिए विदेशी नस्ल है। ये तो सब जानते हैं। ऐसे प्रश्न पूछे गए, बहुत ही सादा सादा प्रश्न थे। आप यदि करके आए तो पिछहत्तर से एग्रीकल्चर में पिछहत्तर से अस्सी प्रश्न आपके सही हुए होंगे यदि आपने सही से पढ़ा होगा तो। बिल्कुल आपने ईजी तरीके से प्रश्न आया। देखिए यहाँ पे दस्त का कारण, दस्त का कारण क्या है? वायरस होता है, जीवाणु होता है, कवक होता है, प्रोटोजोआ। वैसे मैं एक चीज़ बताऊँ आपको, दस्त का कारण आप लोग जीवाणु वैसे कह रहे हो, लेकिन जीवाणु हो नहीं सकता। यहाँ पे इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि दस्त तो किसी भी कारण लगते हैं, उल्टा सीधा खाने से भी लग सकते हैं कि नहीं लग सकते हैं, बताइए, है ना। पशु अगर उल्टा सीधा खाता है तो दस्त उसका कारण जीवाणु नहीं हो सकता, लेकिन वो कह रहे हैं जीवाणु मान लेते हैं भाई, कोई भी दिक्कत आती है पशु को तो जीवाणु को वो कारण भी हो सकता है, ये नहीं कह सकते प्योर डायरेक्टली के ये जीवाणु होगा। तो यहाँ पे बच्चों का गलत हो सकता है प्रश्न, इसमें कोई शक नहीं है। इस पर जो है थोड़ा सा हमने ये करते हैं, ठीक है। कॉक्सैकिए वायरस मवेशियों में रोग का कारण बनता है, ये थोड़ा सा दे दिया। कॉक्ससैकिए पैर हु मुका दे रखा है, ये थोड़ा सा देख लीजिए आप लोग, इसका इंग्लिश का भी क्या दे रखा है इन्होंने, कॉक्ससैकी वायरस, चलो ठीक है, Coxsackie virus foot and mouth disease में दे रखा है। कल disease in the cattle that is a foot and mouth, यानी खुरपका मुंहपका से संबंधित बताया इन्होंने। ये ये थोड़ा सा टफ था, मतलब ये बच्चों ने पढ़ा नहीं होगा, इसमें कोई शक नहीं है। कॉक्ससैकी वायरस, ये पैर और मुंह फूट में हमने तो वो पढ़ा है, आपको पता होगा ईओसी वायरस पढ़ा होगा बच्चों ने, ज़्यादातर ईओसी वायरस पढ़ा होगा, set one set two set three पढ़ा होगा यूरोपीय देशों में, है ना। तो यहाँ पे थोड़ा सा बच्चा कंफ्यूज जरूर हुआ होगा। पादप उद्योग संस्थान पौधों के विशाल संग्रह के अपने अध्ययन के आधार पर उत्पत्ति केंद्रों की अवधारणा किसके द्वारा, तो बेबीलोब, बस आप तो ये इतना बड़ा नाम याद रखें, हिस्सा याद रख ले तो बेबीलोब, बेबीलोब उत्पत्ति स्थान जो दिए हैं ना वो बेबीलोब ने दिए, कोई दिक्कत इनमें नहीं होना चाहिए। सधाई एक अत्यंत आवश्यक प्रक्रिया है। सधाई जो की जाती है, सधाई को हिंदी में कहते हैं सधाई, इंग्लिश में कहते हैं ट्रेनिंग, और ट्रेनिंग सबसे ज़्यादा की जाती है आपकी सेब में, एप्पल में ये ट्रेनिंग की जाती है, ठीक है। वैसे अंगूर नहीं है, अंगूर में सबसे भारी आपकी ट्रेन किया जाता है। इसके बाद बगीचे के रेखांकन में महत्वपूर्ण कारक क्या है, तो रास्ता भी चाहिए भैया बगीचे में, बाड़ भी चाहिए, आपके चारों तरफ बाड़ की बात कर रहे हैं, और वायुरोधक आपके पौधे भी चाहिए। तो इसका आंसर तो उपयुक्त सभी था, कोई दिक्कत नहीं था। बगीचा जो भी लगाए जाते हैं उनमें सब चीज़ों की आवश्यकता होती है। सन 2020-21 में भारत का खाद्यान्न, इसको आपको देखना चाहिए था, ये 308 मिलियन टन रहा है। 20-21 का भारत का खाद्यान्न पानी, करंट से भी 4-5 क्वेश्चन आपको मिल गए हैं, तो ये इसको थोड़ा सा आप लोग देख लेते तो बेहतर रहेगा। जिन्होंने करंट पढ़ा होगा उनका बहुत सही हुआ होगा। मक्खन बनाने की प्रक्रिया कितने प्रकार की होती है, तो मक्खन बनाने की जो प्रक्रिया है ना वो चार प्रकार की होती है। कितने प्रकार की होती है? चार प्रकार की मक्खन बनाए। आपका सोच रहे हैं कैसे कैसे बना सकते हैं, तीन प्रकार का मक्खन कैसे कैसे, देखो एक तो आप देसी विधि से डायरेक्टली दही से बना सकते हैं, दूसरा क्रीम से बना सकते हो, है ना, तीसरा क्रीम का दही बना करके फिर आपका घी बनाया जा सकता है। तो तीन तो मैंने आपको बता रहा हूँ, अब चौथा भाई साहब कैसे बता रहे हैं ये थोड़ा सा मेरे को भी देखना पड़ेगा कि तीन तो बच्चों ने इसने सही लगाया कि तीन लगाया, लेकिन ये चार बता रहे हैं, एक विधि और मक्खन कैसे बनता होगा तो वो ही जाने इस बात को थोड़ा सा। केली के प्रसार हेतु व्यावसायिक विधि है राइजोम। केली जो होती है एक आपका फूल वाला पौधा है, ये केली फूल वाला पौधा है और इसका जो प्रसार दूसरा पौधा बनाया जाता है वो राइजोम के द्वारा बनाया जाता है।
अपेक्षित बयाने काबिंग से कितने सप्ताह पहले डैम को सुखाया जाना चाहिए? छः से आठ सप्ताह बयाने के छः से आठ सप्ताह। अब आठ का गुणा कर ले, आठ सातु छप्पन, यानी छप्पन बोले तो दो महीना में गाय को सुखाना चाहिए। बिल्कुल सिंपल सी बात थी कि गाय को ब्याने से दो महीने पहले दूध निकालना बंद कर देना चाहिए, ये बात ये कह रहे हैं, बस सिंपल सी घुमा देते हैं एक बस पेपर जो क्वेश्चन को, बच्चा पूरा घूम जाता है और ये दिक्कत उसको हो जाती है। देखिए नीचे दिए गए लक्षणों में से पशु में होने वाले रोगों की पहचान कीजिए। पेट का बायां हिस्सा फूला हुआ, बेचैनी, पहलो स्टंपिंग, पैडलिंग, सांस लेने में कठिनाई, इसका मैंने पेट फूलना, इसका जो पेट फूलने का ये सब चीज़ होती है और तो कुछ था नहीं इसका। मवेशियों में पैर और मुंह की बीमारी, अरे भैया खुरपका मुंहपका वायरस से होता है, ये उसी वायरस कितनी बार पढ़ाऊँ, set one set two set three, simple सा था। गुलाब में कटाई छटाई कब की जाती है? तो फरवरी के महीने में एक बच्चा लगा के आया, लेकिन इसका जो आंसर है वो है अक्टूबर का महीना। अक्टूबर में आपके गुलाब की कटाई छटाई जो की जाती है, याद रखना। आ, राष्ट्रीय पादप ये एन बी बताओ, पूरा संस्थान भी आपके दो तीन पूछ लिए। N B P G R कहाँ पर है सब जानते हैं, N B P G R नई दिल्ली में है, ठीक है ना। National bureau plant genetic resources इसकी फुल फॉर्म है। राष्ट्रीय पादप अनुवांशिक संस्थान ब्यूरो कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में। कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी, संस्थान मैंने पूरे पढ़ाए थे, वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए थी। निम्नलिखित में निम्न कौन सी व्यावसायिक फसल है बच्चों? सब जानते हैं तम्बाकू तो है, बिल्कुल तम्बाकू आपकी व्यावसायिक फसल है, जूट भी है आपकी, और सरसों से तेल निकाला, तेल भी आपकी क्या कॉमर्शियल हो जाएगी, तो इसका आंसर वन टू थ्री हो जाएगी। ये तेल निकाला, तेल भी बेचा जाता है, तम्बाकू तो बेची जाती है, जूट भी बेचा जाता है, रस्सी बनाई जाती है, सब जानते हैं। चलिए कितने क्वेश्चन आपके समथिंग हो गए हैं देख लीजिए थोड़ा सा। अच्छा सौ क्वेश्चन आपके एग्रीकल्चर कंप्लीट हो गया है, तो एग्रीकल्चर ही मैं आपको कंप्लीट करा रहा था बच्चों, बस इतना ही। और आप देख लीजिए सौ में से ज़्यादा नहीं तो कहूँगा मैं आपको, आपके सेवेंटी से सेवेंटी फाइव प्रश्न ऐसे प्रश्न थे जो मैंने आपको पढ़ाए हैं। यदि आप मेरे से ट्वेल्थ पढ़े हो, आप मेरे से यदि जो मैंने वीडियो डाली थी पीईटी की वो पढ़ी है आपने, तो सेवेंटी प्रश्न आपके यहाँ से सही हुए होंगे, सत्तर प्रश्न सौ में से आपके से। अब सत्तर आप पीसीएमबी से सही कर लिए होंगे जिन्होंने नहीं, मैंने तो पढ़ा है नहीं पीसीएमबी, तो आपको बच्चों यहाँ से सत्तर प्रतिशत मैंने यूँ टेम्परेरी पढ़ाया ही नहीं, पीईटी ध्यान भी नहीं दिया, तब भी इतना आपका सही कराया। अब आप लोग आइडिया लगा लीजिए। और मैं यदि पीईटी की पूरी तैयारी करवाऊं तो बच्चों सौ में से नब्बे नंबर लाने की कोशिश करूंगा कि नब्बे नंबर भी आप लोग ला सकोगे। इतना अच्छा अपन बेहतरीन पढ़ाने की कोशिश करूंगा आपकी बार। आप चिंता ना करें, आपकी बार ऐसे ही पढ़ाएंगे आप लोग, बिल्कुल टॉपिक वाइज पढ़ाएंगे, बेहतरीन से बेहतरीन पढ़ाएंगे, आप चिंता मत करना बस आप लोग, ठीक है ना। चलिए तो बच्चों इस वीडियो में इतना ही, कल फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।